प्रधानमंत्री narendr modi शनिवार सत्ताईस जुलाई को niti aayog की नौवीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक की अध्यक्षता करने के लिए तैयार हैं।
Audio Jungle.
niti aayog की सर्वोच्च संस्था परिषद में सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल और कई केंद्रीय मंत्री शामिल हैं, जबकि मोदी इसके अध्यक्ष हैं। बैठक में भारतीय जनता पार्टी शासित राज्यों के मुख्यमंत्री का शामिल होना तय है। हालांकि एन डी ए के सहयोगी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अभी तक अपनी उपस्थिति की पुष्टि नहीं की है। इस बीच विपक्षी दलों से जुड़े कई मुख्यमंत्रियों ने इस कार्यक्रम का बहिष्कार किया है। इस बैठक में उपस्थित लोग हैं महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, अरुणाचल के मुख्यमंत्री पेमा खांडू, अरुणाचल के उप मुख्यमंत्री चाउना मीन, त्रिपुरा के मुख्यमंत्री माणिका साहा, असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा, ओडिशा के मुख्यमंत्री मोहन चरण मांझी, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय, गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा, मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा। बैठक में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी शामिल होंगी। हालांकि वह बैठक के दौरान केंद्रीय बजट दो हज़ार चौबीस पच्चीस में विपक्षी शासित राज्यों के प्रति केंद्र के सौतेले व्यवहार के खिलाफ आवाज उठाने की योजना बना रही हैं। बनर्जी ने दिल्ली रवाना होने से पहले शुक्रवार को मीडिया से कहा, बजट से पहले मैंने कहा था कि बैठक में शामिल होंगी।
Audio Jungle.
मेरे लिखित भाषण की एक प्रति उनकी आवश्यकता के अनुसार niti aayog को भी भेजी गई। जब बजट रखा गया तो मैंने पाया कि किस तरह विपक्षी दलों द्वारा शासित राज्यों की उपेक्षा की गई है, उनके साथ सौतेला व्यवहार किया गया।
Audio Jungle.
मैं इस बारे में बोलना चाहती हूँ। अगर वे मुझे बोलने की इजाज़त देते हैं तो ठीक है, अगर वे ऐसा नहीं करते तो मैं विरोध करूंगी और चली जाऊंगी। लोग जो इस बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं: तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया, तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन, पुडुचेरी के मुख्यमंत्री एन रंगासामी, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का नाम तय नहीं है। केंद्र की एक बैठक के अनुसार बैठक का उद्देश्य केंद्र और राज्य सरकारों के बीच सहभागी शासन और सहयोग को बढ़ावा देना, सरकारी हस्तक्षेपों के वितरण तंत्र को मजबूत करके ग्रामीण और शहरी दोनों आबादी के लिए जीवन की गुणवत्ता को बढ़ावा देना। नौवीं गवर्निंग बैठक में विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस पर विजन दस्तावेज के लिए दृष्टिकोण पत्र पर चर्चा की जाएगी और इस लक्ष्य को प्राप्त करने में राज्य की भूमिका पर विस्तृत विचार विमर्श किया जाएगा।
बैठक में मुख्य सचिवों के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की सिफारिशों पर भी ध्यान दिया जाएगा, जो पिछले साल दिसंबर में आयोजित किया गया था। सम्मेलन के दौरान पांच प्रमुख विषयों पर सिफारिशें करी गईं।
Audio Jungle.
पीने का पानी, पहुंच, मात्रा और गुणवत्ता, बिजली गुणवत्ता, दक्षता और विश्वसनीयता, स्वास्थ्य पहुंच, समर्थता और देखभाल की गुणवत्ता, स्कूली शिक्षा पहुंच और गुणवत्ता और भूमि और संपत्ति पहुंच, डिजिटलीकरण, पंजीकरण और उत्परिवर्तन, सरकारी बयान में कहा गया।
Audio Jungle.
इसके अतिरिक्त साइबर सुरक्षा, आकांक्षी जिलों और ब्लॉक कार्यक्रम, राज्यों की भूमिका और शासन में ए आई पर विचार विमर्श करने के लिए विशेष सत्र भी आयोजित किए गए, जिन पर मुख्य सचिवों के राष्ट्रीय सम्मेलन के दौरान भी चर्चा की गई।